नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर Bindass Khabray में। दोस्तों, खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि सरकार की तरफ से बहुत बड़ी घोषणाएं की गई हैं जिसका सीधा असर आपकी जिंदगी और जेब पर पड़ता है। तो बिना वक्त गंवाए बढ़ते हैं आज की पहली और बड़ी खबर की तरफ। दोस्तों, खबरों को विस्तार से जाने उससे पहले जानते हैं खबरों की हेडलाइंस को। आपको बता दें कि पीएम मोदी बोले, समान सोच से वैक्सीन क्षेत्र में मिलेगी मदद। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर में जानेंगे कि एक अक्टूबर दो हज़ार बीस से बदल जाएंगे ये दस नियम, जानिए कहां होगा आपका फायदा। और साथ ही दोस्तों जानेंगे कि अहमदाबाद में रात दस बजे के बाद अब सब कुछ होगा बंद, आपातकालीन सेवाएं रहेंगी जारी। और साथ ही दोस्तों जानेंगे कि बिहार में महागठबंधन और एनडीए को अब टक्कर देने पप्पू यादव ने बनाया तीसरा मोर्चा। और साथ ही दोस्तों जानेंगे कि बिहार की सबसे नई नेत्री जो सीधे सीएम बनना चाहती हैं। और दोस्तों बहुत बड़ी जानकारी निकल कर आई है कि अपने फोन से तुरंत हटा दें ये सत्रह ऐप, क्योंकि डेटा चोरी को लेकर गूगल ने किया है बैन। और साथ ही जानेंगे दोस्तों स्वास्थ्य मंत्री बोले कोविड नाइन्टीन पर अच्छे संकेत, दो हज़ार इक्कीस की पहली तिमाही में कभी भी आ सकती है वैक्सीन। और साथ ही दोस्तों जानेंगे कि एक अक्टूबर से कहां खुलने जा रहे हैं सिनेमा हॉल्स, जानिए किन बातों का रखना होगा ध्यान। दोस्तों इस वीडियो को बनाने में हमारी बहुत मेहनत लगती है, इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और दोस्तों इसी के साथ बढ़ते हैं आज की पहली और बड़ी खबर की तरफ। आपको बता दें कि पीएम मोदी बोले समान सोच से वैक्सीन क्षेत्र में मिलेगी मदद। दोस्तों आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को डेनमार्क की प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन के साथ डिजिटल शिखर सम्मेलन के दौरान दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों पर वार्ता की है। दोस्तों आपको बता दें कि पीएम मोदी ने कहा कि पिछले कई महीनों की घटनाओं ने स्पष्ट कर दिया है कि हमारे जैसे समान सोच वाले देशों का साथ मिलकर काम करना कितना जरूरी है। वैक्सीन डेवलपमेंट के क्षेत्र में भी इससे मदद मिलेगी। पीएम ने कहा कि इस महामारी के दौरान भारत की उत्पादन क्षमताएं विश्व के लिए उपयोगी रही हैं। हम यही प्रयास वैक्सीन डेवलपमेंट के क्षेत्र में भी कर रहे हैं। हमारे आत्मनिर्भर भारत अभियान का भी यही प्रयास है कि प्रमुख आर्थिक क्षेत्रों में भारत की क्षमताएं बढ़े और विश्व में भी काम आए। इस अभियान में हम ऑलराउंड रिफॉर्म पर जोर दे रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि पीएम मोदी ने कहा कि भारत में काम करने वाली कंपनियों को इसका लाभ मिलेगा। कई क्षेत्रों में रिफॉर्म की प्रक्रिया अभी जारी है। हाल ही में कृषि और लेबर सेक्टर में महत्वपूर्ण रिफॉर्म किए गए हैं। पीएम ने कहा कि कोविड नाइन्टीन ने दिखाया है कि ग्लोबल सप्लाई चेन का किसी भी सिंगल सोर्स पर निर्भर होना कितना रिस्की होता है। हम जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर इस पर काम कर रहे हैं। समान सोच के अन्य देश भी इसमें शामिल हो सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि एक अक्टूबर दो हज़ार बीस से बदल जाएंगे ये दस नियम, जानिए आपका कहां होगा फायदा। दोस्तों आपको बता दें कि सरकार ने एक अक्टूबर दो हज़ार बीस यानी कि गुरुवार से कई नियमों में बदलाव करने जा रही है। इन नियमों के बदलने से आपकी जेब और जीवन पर सीधा असर होगा। आम आदमी के रोजमर्रा की कई चीजें बदल जाएंगी। एक अक्टूबर से रसोई gas, प्राकृतिक gas की कीमतें, हेल्थ इंश्योरेंस, बैंकिंग, विदेशों में पैसे भेजने पर टीसीएस और मोटर वाहन सहित कई अन्य नियम बदल रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि एक अक्टूबर दो हज़ार बीस से मिठाई खरीदने से पहले इसका ध्यान दें कि सबसे पहले बात मिठाई की करते हैं, क्योंकि अक्टूबर में नवरात्र और दशहरा जैसे बड़े पर्व मनाए जाएंगे। खाद्य नियामक F S S A ने खाने की चीज की सेफ्टी तय करने के तहत खाने का सामान बेचने वाले ग्राहकों के लिए 1 अक्टूबर 2020 से खुली मिठाइयों पर इस्तेमाल की समय सीमा प्रदर्शित करना अब जरूरी कर दिया है। यानी कि अब मिठाई दुकानदार को मिठाई के इस्तेमाल की समय सीमा यानी कि बेस्ट बिफोर डेट बतानी होगी, कितने समय तक उसका इस्तेमाल ठीक रहेगा, उसकी समय सीमा की जानकारी उपभोक्ताओं को देनी होगी। और इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि मोटर वाहन नियमों में होगा बदलाव। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी में किए गए तमाम संशोधनों के बारे में नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें मोटर वाहन नियमों की बेहतर निगरानी और उसे लागू करने के लिए 1 अक्टूबर 2020 से पोर्टल के माध्यम से वाहन संबंधी दस्तावेजों और ई चालान का रखरखाव किया जा सके। अब 1 अक्टूबर से वाहन संबंधी जरूरी डॉक्यूमेंट्स जैसे कि licence, registration document, fitness certificate, permits आदि को सरकार द्वारा संचालित वेब पोर्टल के माध्यम से मेंटेन किया जा सकेगा। अब आप डिजिटल कॉपी दिखाकर ही अपना काम चला सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि आप ड्राइविंग करते समय कर सकेंगे मोबाइल का इस्तेमाल, क्योंकि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कहा है कि 1 अक्टूबर 2020 से ड्राइविंग करते समय मोबाइल या अन्य हैंड हेल्ड डिवाइस का इस्तेमाल किया जा सकेगा, लेकिन इसका इस्तेमाल केवल रूट देखने के लिए किया जाएगा। इसके साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि मोबाइल के इस्तेमाल से ड्राइविंग करते समय ड्राइवर का ध्यान भंग ना हो। हालांकि ड्राइविंग करते समय मोबाइल से बात करने पर एक हजार से लेकर पांच हजार रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि आप घर बैठे ही आपको वित्तीय सेवाएं मिलेंगी, क्योंकि बैंक ग्राहकों को अभी घर बैठे बैठे cheque, demand draft, pay order pick करने जैसी गैर वित्तीय सेवाएं ही मिलती हैं। इसके अलावा एफडी के ब्याज पर लगने वाले टैक्स बचाने के लिए जमा किए जाने वाले फॉर्म पंद्रह जी और पंद्रह एच, आयकर या फिर GST चालान पिक करने के साथ ही अब account statement request, term deposit रसीद की डिलीवरी की सुविधा भी ग्राहकों को घर पर ही उपलब्ध कराई जाएगी। Door step banking service launch होने के बाद अब वित्तीय सेवाएं अक्टूबर 2020 से घर पर ही उपलब्ध हो जाएगी। और इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि अब इस ट्रांजैक्शन पर लगेगा टैक्स, क्योंकि केंद्र सरकार ने विदेश में पैसे भेजने पर टैक्स वसूलने से जुड़ा नया नियम बना दिया है। ऐसे में अगर आप विदेश में पढ़ रहे हैं या फिर अपने बच्चे के पास पैसे भेजते हैं या फिर किसी रिश्तेदार की आर्थिक मदद करते हैं तो उस रकम पर पांच फीसदी का टैक्स आपको देना होगा और इसका अतिरिक्त भुगतान करना होगा। दोस्तों आपको बता दें कि एल आर एस के तहत ढाई लाख डॉलर सालाना तक भेज सकते हैं, जिस पर कोई टैक्स नहीं लगता। इसी को टैक्स के दायरे में लाने के लिए टी सी एस देना होगा। और दोस्तों आपको बता दें कि अब महंगा होगा टीवी खरीदना। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक अक्टूबर से टीवी खरीदना अब महंगा हो जाएगा। दरअसल केंद्र सरकार ने टीवी के विनिर्माण में उपयोग होने वाले ओपन सेल के आयात पर पांच फीसदी सीमा शुल्क बहाल करने का फैसला किया है। इसके लिए सरकार ने एक साल की छूट दी थी जो तीस सितंबर को खत्म हो जाएगी। इससे बत्तीस इंच के टीवी का दाम छह सौ रुपए और बयालीस इंच की टीवी का दाम बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपए तक बढ़ जाएंगे। और दोस्तों आपको बता दें कि हेल्थ इंश्योरेंस के तहत अब मिलेगी ज्यादा सुविधाएं, क्योंकि I R D A के नियमों के तहत हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में एक बड़ा बदलाव होने वाला है। एक अक्टूबर से सभी मौजूदा और नए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज के तहत किफायती दर पर अधिक बीमारियों का कवर उपलब्ध होगा। ये बदलाव हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी को स्टैंडर्डाइज्ड और कस्टमर सेंट्रिक बनाने के लिए किया जा रहा है। इसमें कई बड़े बदलाव भी शामिल किए गए हैं। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि घट सकता है रसोई gas का दाम। हर महीने की शुरुआत में सरकारी कंपनियां रसोई gas और प्राकृतिक gas के दाम को रिवाइज करती है।
एक अक्टूबर को गैर सब्सिडी वाले एलपीजी सिलेंडर और कमर्शियल gas के नए रेट तय किए जाएंगे। पिछले महीने सितंबर में 14.2 किलोग्राम और 19 किलोग्राम वाले gas सिलेंडर के दाम में कमी की गई थी। उम्मीद है कि अक्टूबर में भी रसोई gas के दाम घट सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि अब फ्री में नहीं मिलेगा एलपीजी सिलेंडर। दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त में gas कनेक्शन लेने की प्रक्रिया 30 सितंबर 2020 को खत्म हो रही है। यहां पर आपको बता दें कि मोदी सरकार इस योजना के तहत गरीबों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन देती है और कोरोना के चलते इस योजना के तहत मुफ्त सिलेंडर भी दिया गया। इसकी तारीख को अप्रैल से सितंबर तक बढ़ाया गया था। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि 1 अक्टूबर 2020 से सोशल नेटवर्किंग साइट यानी कि फेसबुक और इंस्टाग्राम पर समाचार की शेयरिंग पर रोक लग सकती है। खुद फेसबुक ने ऐसा फैसला किया है। आगामी 1 अक्टूबर से फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिए नई सेवाएं शर्त लागू हो जाएंगी। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप आने वाले दिनों में दिल्ली से गो एयर की फ्लाइट से यात्रा करने वाले हैं तो आपके लिए ये जानकारी बेहद जरूरी है। गो एयरलाइंस ने ऐलान किया है कि 1 अक्टूबर 2020 से एयरलाइंस की दिल्ली से जाने और आने वाली सभी डोमेस्टिक फ्लाइटें दिल्ली एयरपोर्ट के टर्मिनल नंबर 2 से चलाई जाएंगी। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है, अहमदाबाद में रात 10 बजे के बाद सब कुछ बंद, आपातकालीन सेवाएं रहेंगी जारी। दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि देश में कोरोना वायरस का कहर लगातार ही बढ़ता जा रहा है और हर रोज हजारों की संख्या में कोरोना वायरस के मरीजों की पुष्टि हो रही है। गुजरात में भी पिछले कई दिनों से कोरोना वायरस के संक्रमित मरीजों की संख्या में इजाफा देखने को मिला है। अब अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने रात के 10 बजे के बाद सब कुछ बंद रखने के लिए कहा है। गुजरात में कोरोना वायरस का संक्रमण एक बार फिर से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको ध्यान में रखते हुए अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने आदेश जारी कर दिया है। इस आदेश के मुताबिक शहर के 27 इलाकों में रात 10 बजे के बाद सब कुछ बंद रखने को कहा गया है। हालांकि इस दौरान आपातकालीन सेवाएं जारी रहेंगी। इस आदेश को तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि बिहार में महागठबंधन और एनडीए को टक्कर देने पप्पू यादव ने बनाया तीसरा मोर्चा पीडीए, सीएम नीतीश पर लगाया बड़ा आरोप। दोस्तों आपको बता दें कि बिहार में चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के साथ ही प्रदेश की राजनीति का तापमान भी अब बढ़ने लगा है। अब तापमान को और बढ़ाने के लिए चुनाव मैदान में नया गठबंधन भी आ गया है। पहले से मौजूद दोनों गठबंधन नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी कि एनडीए और महागठबंधन में सीट शेयरिंग पर अब तक कोई अंतिम सहमति नहीं बन पाई है। इसी बीच अब जन अधिकार पार्टी यानी कि जैप के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव ने 28 सितंबर सोमवार को यहां प्रगतिशील लोकतांत्रिक गठबंधन यानी कि पीडीए बनाने की घोषणा कर दी है। गठबंधन में चंद्रशेखर आजाद की अध्यक्षता वाली आजाद समाज पार्टी, एम के फैजी के नेतृत्व वाली सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी और बीपीएल मातंग की बहुजन मुक्ति पार्टी भी शामिल हुई है। दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि गठबंधन का ऐलान करते हुए जन अधिकारी पार्टी यानी कि जैप के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने इसे मानवता और सबको लेकर चलने वाला गठबंधन बताया है। उन्होंने कहा कि ये गठबंधन 30 साल के महापाप को समाप्त करने के लिए बनाया गया है। जाप अध्यक्ष ने कहा कि उनकी बात राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा से भी हो रही है। उनका भी इस गठबंधन में स्वागत है। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि बिहार की सबसे नई नेत्री जो सीधे सीएम बनना चाहती है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव में इस बार जिन नामों की सबसे ज्यादा चर्चा है वह है पुष्पम प्रिया चौधरी। छह माह पहले तक शायद ही बिहार और देश की जनता इस नाम से वाकिफ हो, लेकिन अब राज्य के अखबारों से लेकर सड़कों पर पुष्पम प्रिया के नाम की चर्चा है। इसकी वजह भी है, उन्होंने कुछ महीने पहले ही अपनी एक पार्टी बनाई जिसका नाम उन्होंने रखा प्लूरल्स और सीधे खुद को बिहार के मुख्यमंत्री पद का दावेदार घोषित कर दिया। अब वह इस चुनाव में जमीन पर उतरकर मेहनत करती हुई दिखाई भी दे रही हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि दरभंगा जिले की रहने वाली पुष्पम जेडीयू नेता और पूर्व एमएलसी विनोद चौधरी की बेटी हैं। विश्व प्रसिद्ध लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर की डिग्री लेकर लौटी हैं। साथ ही प्लूरल्स पार्टी की प्रेसिडेंट है। इन्होंने बाकायदा अखबारों में विज्ञापन देकर अपनी पार्टी के बारे में जानकारी दी है और खुद को मुख्यमंत्री पद का दावेदार बताया है। पंख लगा हुआ घोड़ा इनकी पार्टी का लोगो है और वह बिहार को भी इसी तरह के पंख लगाकर विकास की उड़ान देने की वादा कर रही हैं। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि बिहार में बाहर है, एनडीए में रार है और चिराग अलग होने को तैयार हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एक बार फिर से बिहार विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है और पहले चरण की इकहत्तर सीटों के लिए नामांकन का दौर भी एक अक्टूबर से शुरू हो रहा है। इसके बावजूद नीतीश कुमार के नेतृत्व वाले एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर अभी सहमति नहीं बन पाई है। एलजेपी प्रमुख चिराग पासवान ने बयालीस सीटों की दावेदारी करते हुए कहा कि इससे कम सीटों पर एनडीए से नाता तोड़कर अलग चुनाव लड़ सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि हालांकि एनडीए में फिलहाल एलजेपी को 25 से 30 सीटें ही मिलने की संभावना है। ऐसे में चिराग के सामने एनडीए से बाहर होकर अपने पिता रामविलास पासवान की राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ाने की चुनौती है। चिराग बिहार को रोशन करेंगे या नहीं, ये देखने में दिलचस्प होगा। और इसी के साथ दोस्तों, अगली और बहुत ही महत्वपूर्ण खबर जो निकल कर आ रही है कि अपने फोन से तुरंत हटाएं ये सत्रह ऐप, डेटा चोरी को लेकर गूगल ने किया है बैन। दोस्तों, यहां पर आपको बता दें कि गूगल ने अपने ऐप प्लेटफॉर्म प्ले स्टोर से सत्रह ऐप हटा दिए हैं। ये ऐप जोकर नाम के वेलवेयर से इन्फेक्टेड पाए गए थे। हाल ही में कैलिफोर्निया बेस्ट सिक्योरिटी फर्म ने इन ऐप को लेकर गूगल को आगाह भी किया था। दोस्तों, आपको बता दें कि गौरतलब है कि जोकर मालवेयर नया नहीं है और पहले भी इसके जरिए ऐप्स यूजर्स का डेटा चोरी करते रहे हैं। पहले भी गूगल ने जोकर मेलवेयर वाले कुछ ऐप्स को हटाया था। दोस्तों, आपको बता दें कि दरअसल ये ऐप स्पाईवेयर का काम करते थे, यानी कि स्मार्टफोन का डेटा कलेक्ट करते थे। इनमें एसएमएस मैसेज, कॉन्टैक्ट लिस्ट और डिवाइस की जानकारी शामिल है। और दोस्तों, यहां पर आपको बता दें कि हालांकि जब तक गूगल इन ऐप को अपने प्ले स्टोर से हटा पाता, तब तक इन ऐप को एक दशमलव दो जीरो लाख बार डाउनलोड किया जा चुका था। अगर आपने भी अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन में इन ऐप्स को इंस्टॉल किया है तो इसे तत्काल ही डिलीट कर दें, क्योंकि ये ऐसे ऐप हैं जो यूटिलिटी बेस्ट हैं और लोग इन्हें मोबाइल के छोटे कामों के लिए इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ये वो ऐप्स हैं जिनको गूगल ने हटा दिया है, जैसे कि all good PDF scanner, Tangram app lock, direct messenger, private SMS, style photo collage, care message, part message, paper doc scanner, blue scanner, talent photo editor, one sentence translator. दोस्तों, ये वो सारे ऐप हैं जिसको गूगल ने बैन कर दिया है। इसलिए अगर आपके स्मार्टफोन में भी ये ऐप है तो इन्हें जरूर जल्दी से डिलीट कर दीजिए और इसे अनइंस्टॉल जरूर कीजिए। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि महाराष्ट्र में फिर से बनेगी शिवसेना और भाजपा की सरकार। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि पुरानी दोस्ती है, फिफ्टी फिफ्टी भागीदारी के साथ सरकार बनाए दोनों दल। दोस्तों आपको बता दें कि शिवसेना नेता संजय राउत और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस की हालिया में मुलाकात के बाद महाराष्ट्र में सियासी हलचल तेज हो गई है। दोनों नेताओं की इस मुलाकात को इसलिए भी अहम माना जा रहा है क्योंकि इसके अगले दिन ही एनसीपी प्रमुख और प्रदेश के सीएम उद्धव ठाकरे की मुलाकात हुई थी। शिवसेना प्रमुख ठाकरे एनसीपी और कांग्रेस के साथ राज्य में गठबंधन सरकार चला रही है। दोस्तों आपको बता दें कि इधर आरपीआई अध्यक्ष और केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास अठावले ने मामले में प्रतिक्रिया देकर महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल पैदा कर दी है। उन्होंने hindi news चैनल को कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना को भाजपा के साथ फिफ्टी फिफ्टी के फार्मूले पर सरकार बनानी चाहिए। उन्होंने कहा कि शिवसेना महाराष्ट्र की अहम पार्टी थी, मगर उन्होंने एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाई है। इतने दिनों तक तीनों दलों की सरकार को चलाना मुश्किल है। दोस्तों आपको बता दें कि अठावले ने कहा कि शिवसेना और भाजपा में पिछले पच्चीस से तीस सालों से दोस्ती रही है, दोनों दलों में ज्यादा मतभेद नहीं है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही कि कोविड नाइन्टीन पर है अच्छे संकेत, दो हज़ार इक्कीस की पहली तिमाही में कभी भी आ सकती है वैक्सीन, ये बोला है स्वास्थ्य मंत्री ने। जी हां दोस्तों आपको बता दें कि देश में कोरोना वायरस की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। इन सब के बीच कोरोना वैक्सीन को लेकर एक राहत की खबर है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन ने कहा है कि साल दो हज़ार इक्कीस की पहली तिमाही में कोरोना वायरस के इलाज के लिए वैक्सीन आने की उम्मीद है। दोस्तों आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि कोरोना वैक्सीन के बारे में एक ऑनलाइन पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, जो हर कोई उस पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन जानकारी ले सकेगा। पोर्टल पर इस तरह के टीकाकरण के बारे में भी सभी समयकालीन अनुसंधान, विकास और क्लिनिकल ट्रायल से संबंधित जानकारियां उपलब्ध हैं। हर्षवर्धन ने कहा कि वैक्सीन डेवलपमेंट करने की तेजी भी आ गई है और रिसर्च कर भी रहे हैं। कम से कम तीन ऐसे वैक्सीन हैं जिन पर देश में अभी क्लिनिकल ट्रायल चरण में चल रहा है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है कि एक अक्टूबर से यहां खुलने जा रहा है सिनेमा हॉल, जानिए किन बातों का रखना होगा ध्यान। दोस्तों आपको बता दें कि महामारी कोरोना की वजह से देश में लगे लॉकडाउन के समय से ही सभी सिनेमा हॉल्स अभी तक बंद है। इसी बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने हाल में ही ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है और शेयर किया है कि उनके राज्य पश्चिम बंगाल में सिनेमा हॉल और मल्टीप्लेक्स पचास या उससे कम की कैपेसिटी के साथ एक अक्टूबर से खुलने के लिए तैयार हैं। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगले महीने से राज्य में संगीत, नृत्य और जादू के शो की अनुमति दी जाएगी। दोस्तों आपको बता दें कि लेकिन मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के मुताबिक औपचारिक तौर पर राज्य में कुछ भी लिखित नहीं मिला है। राज्य सरकार ने कोई भी एसओपी जारी नहीं की है, जिसके चलते सिनेमा हॉल और मल्टीप्लेक्स का पश्चिम बंगाल में एक अक्टूबर से खुलना मुश्किल हो सकता है। दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन के अनुसार सिनेमा हॉल अनलॉक करने के लिए कुछ और दिनों का समय चाहिए होगा, क्योंकि ऐसा करने के लिए सबसे पहले स्टाफ को नई एसओपी के साथ ट्रेंड करना होगा, जो फिलहाल राज्य ने जारी नहीं किया है। और जानकारी के मुताबिक देश भर में छह महीने से बंद पड़े कई सिनेमा हॉल के मालिकों ने तो बिजली के बिल के अलावा कई टैक्स भी अभी तक नहीं भरे हैं। पर दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि सिनेमा हॉल खुलने से पहले ही एमएचए की सिनेमा हॉल मालिकों ने कुछ एसओपी बनाकर भेजी थी, जिसके अनुसार सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाते हुए एक परिवार के सदस्य और सिर्फ कपल एक साथ बैठ सकते हैं। फिर अगला कपल या परिवार के सदस्य को एक सीट छोड़कर बैठना होगा। लग्जरी ऑडिटोरियम में क्योंकि सीट के बीच काफी गैप दिया गया होता है, इसलिए सोशल डिस्टेंसिंग पहले से ही होती है। इस वजह से वहां खाली सीट छोड़ने का नियम नहीं होगा। नियमित तौर पर हर शो के बाद सैनिटाइजेशन जरूरी होगा। फिल्म की टिकट और खाने पीने का सामान कॉन्टैक्टलेस पेमेंट के जरिए खरीदा जा सकेगा। स्टाफ के पास आरोग्य सेतु ऐप होना बहुत ही जरूरी है। सिर्फ मेडिकल सर्टिफाइड फिट स्टाफ को ही काम पर आने की इजाजत होगी। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते आगे और जानते हैं मौसम के ताजा हाल को। आपको बता दें कि अगले 24 घंटों के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश के बीच एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं पूर्वोत्तर भारत, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। दूसरी ओर पश्चिम बंगाल, केरल, दक्षिणी मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात और कोंकण गोवा में कुछ जगहों पर हल्की बारिश के आसार हैं। वहीं उत्तर पश्चिम भारत के राज्यों में मौसम पूरी तरह से साफ और शुष्क बना रहेगा। तापमान में हल्की वृद्धि के चलते दिन में गर्मी बढ़ सकती है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और ऐसी खबरों को अपने फोन पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें।